Hello students, O2 IAS Academy में आपका स्वागत है। मेरा नाम है ज्योति कौशल और हमने हम कवर कर रहे हैं इकोनॉमिक्स के Current Affairs. जो आपकी एचपी की एनटी की सारथी सीरीज़ चल रही है उसमें हम अलग अलग सब्जेक्ट्स के रिगार्डिंग Current Affairs को कवर कर रहे हैं। इकोनॉमिक्स का आपका फर्स्ट लेक्चर ऑलरेडी हो चुका है, जिसने वो लेक्चर नहीं देखा है जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम जुलाई से लेकर नवंबर तक के कुछ Current Affairs को कवर करेंगे। तो जिसने भी O2 IAS Academy की ऐप को डाउनलोड नहीं किया है वो डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपको इस लेक्चर के रिगार्डिंग पीडीएफ चाहिए तो आपको वो ऐप पर जाकर एनटी के कोर्स में ही मिलेगी। ओके, तो शुरू करते हैं हम अपना आज का लेक्चर। आपकी फर्स्ट न्यूज़ है कि which ministry regulates foreign contribution regulation act two two thousand ten. देखो रिसेंटली हुआ क्या, uh, जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उसने बहुत सारे एनजीओज के लाइसेंस को एक तरह से रद्द किया है। तो उन्होंने उनके एनजीओज के लाइसेंस को रद्द क्यों किया है? अब देखो, जो भी एनजीओज है ना, ठीक है, वो किसी ना किसी सोशल वेलफेयर के लिए कोई ना कोई काम करती है, तो उनको अब फंड्स आते कहाँ से हैं? तो अगर उन्होंने बाहर से मतलब फॉरेन लैंड से अगर कोई फंड्स लेने हैं तो वो इस एक्ट के अंदर रेगुलेट होते हैं। तो वो कौन सा एक्ट है? फॉरेन कंट्रीब्यूशन, मतलब कि फॉरेन से यहाँ पर इंडिया में फंड आ रहा है एनजीओज को, ठीक है, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 2010। तो आपसे पूछा जा सकता है कि ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है या कौन इसको रेगुलेट करता है, तो वो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है, ठीक है। अब जो भी फंड्स यहाँ पर आ रहा है, अगर तो वो पच्चीस हज़ार से कम है किसी एनजीओ के एनजीओ के पास, अगर जो फंड बाहर से आ रहा है और वो पच्चीस हज़ार से कम है तो ज़रूरी नहीं है कि वो रेगुलेशन के अंडर आएगा, लेकिन अगर इससे ज़्यादा है तो वो इस एक्ट के अंदर रेगुलेट होगा। अब रिसेंटली हुआ क्या था, ट्वेंटी ट्वेंटी में ये जो एफ सी आर ए एक्ट है इसके अंदर अमेंडमेंट हुई थी, तो ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था उस टाइम पे। तो इसके अंदर एक्ट के अंदर अमेंडमेंट्स क्या क्या हुई थी तो एक बार देख लेते हैं हम कि हमारी कंट्री के अंदर जितने भी पब्लिक सर्वेंट्स हैं, ठीक है, तो वो बाहर से फॉरेन कंट्रीब्यूशन रिसीव नहीं कर सकते, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अगर एक एनजीओ है, अगर उसको बाहर से फंड्स आए हैं तो वो दूसरे एनजीओ में ट्रांसफ़र नहीं कर सकती है, ठीक है। तीसरी बात, जो भी एनजीओ है जिसने बाहर से अगर कोई कंट्रीब्यूशन लेनी है तो उसकी आधार नंबर मैंडेटरी है। नेक्स्ट चीज़ है कि जो भी बाहर से कंट्रीब्यूशन आएगी तो वो सिर्फ एक बैंक में ही आ सकती है, और वो कौन सा बैंक है? State Bank of India New Delhi का। अगर कोई भी एनजीओ ने बाहर से कोई कंट्रीब्यूशन लेनी है, फंड्स लेनी है अपनी एनजीओ के लिए, तो वो कौन से बैंक में आएगी? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में, और वो भी न्यू दिल्ली वाली जो ब्रांच है उसके अंदर ही आएगी। Then is उन्होंने बोला कि जितनी भी आपके एफ सी आर ए आपने बाहर से जो फंड्स लिए हैं उसमें से ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा फंड्स आप अपने एडमिनिस्ट्रेशन के एक्सपेंडिचर पे नहीं कर सकते।
इसका मतलब कि इससे पहले जो 2010 वाला एक्ट था उसके अंदर ये बोला गया था कि आप 50% फंड का अपने एडमिनिस्ट्रेशन यूज़ के लिए यूज़ कर सकते हो, उसके अंदर एक्सपेंडिचर कर सकते हो। लेकिन अब इसकी लिमिट बता दी गई है कितनी है, 20%। तो ये कुछ चीज़ें आपने याद रखनी है। एक और है कि यहाँ पर जो भी एनजीओ है वो अपना सर्टिफिकेट को सरेंडर भी कर सकती है एक तरह। तो नेक्स्ट जो बात है that is कोई भी एनजीओ है वो अपने रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट को सरेंडर भी कर सकती है। और यहाँ पे हर एक एनजीओ को हर पाँच साल बाद अपना जो सर्टिफिकेशन है वो एक तरह से अप्रूव करवाना पड़ता है कि हम एक एनजीओ हैं और हम बाहर से फंड्स ले रहे हैं। तो ये एफसीआरए एक्ट के बारे में आपको कुछ चीज़ें याद होनी चाहिए। नेक्स्ट न्यूज़ है कि कौन सा department index of eight core industries report निकालता है। पहली बात तो ये एक इंडेक्स है। दूसरी बात, इसके अंदर एट कोर इंडस्ट्रीज हैं। अब वो एट कोर इंडस्ट्रीज हैं कौन कौन सी? ये आठों की आठ इंडस्ट्रीज आपको याद होनी चाहिए इसके इंक्रीजिंग या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में। इस एट कोर इंडस्ट्री का जो इंडेक्स निकलता है उसके अंदर हर एक इंडस्ट्री की अलग अलग वेटेज होती है। जैसे जो रिफाइनरी प्रोडक्ट्स इंडस्ट्री है उसकी ट्वेंटी एट परसेंट होगी, उसके बाद electricity industry, steel industry, coal industry, crude oil industry, natural gas, cement and fertilisers. इसका या तो आप इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर आपने याद रखना है, क्योंकि ये डायरेक्टली पूछा जाता है कि एट कोर इंडस्ट्रीज बताओ या फिर उनको इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग वेटेज के हिसाब से अरेंज करो। देन इज ये जो इंडेक्स है वो कौन निकालता है? Office of economic adviser DPIIT ministry of commerce. पहले इस ऑफिस के बारे में हम देख लेते हैं। देखो जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स है उसके अंदर एक डिपार्टमेंट आता है जिसका नाम है department of for promotion of industry and internal trade. मतलब जो भी इंडस्ट्री की प्रमोशन करने के लिए जो भी यहाँ पे कोई भी काम करना पड़े, for example ease of doing business को फैसिलिटेट करना पड़े, देन इज स्टार्टअप्स के रिगार्डिंग जितने भी मैटर्स है उससे डील करना पड़े, ट्रेडर्स की वेलफेयर के लिए अगर कोई काम करना पड़े तो वो कौन देखता है? वो यही डिपार्टमेंट देखता है। रिसेंटली इस डिपार्टमेंट का नाम चेंज हुआ है और चेंज होकर इसको डीपीआईआईटी रखा गया है। इससे पहले इस डिपार्टमेंट का नाम था department of industrial policy and promotion. तो आपको ये भी याद होना चाहिए कि जो डीपीआईआईटी है उसका पहला नाम क्या था, अभी नाम होके क्या चेंज किया गया है और वो कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आता है। तो ये जो डिपार्टमेंट है उसमें ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइजर जो है वो index of eight core industries report को निकालता है। ये एट कोर इंडस्ट्री मैंने आपको बता दी है। अब नेक्स्ट बात देखो, ये जो एट कोर इंडस्ट्रीज का इंडेक्स है वो कौन से इंडेक्स के ऊपर बेस्ड है? तो वो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के ऊपर बेस्ड है। एक और इंडेक्स निकाला जाता है जिसका नाम है index of industrial production. That means जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं एक तरह से, जितनी भी जो फैक्ट्रीज वगैरह हैं वो कितना प्रोड्यूस कर रही हैं उसके रिगार्डिंग ये इंडेक्स बताता है, ठीक है, उसके रिगार्डिंग डाटा देता है। अब इस इंडेक्स का जो 40% है वो वो जो इंडेक्स है उसका जो 40% है वो इस इंडेक्स रिपोर्ट में इंक्लूड होता है। कौन सी रिपोर्ट में? Index of eight core industries में। दैट मीन्स जो इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है उस उस इंडेक्स का जो 40% है वो हम कंसीडर करते हैं क्या निकालने के लिए, Index of eight core industries index को निकालने के लिए। बाकी ये मैंने आपको इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर बता दिया है। एक बार हम इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन के बारे में भी बात कर देते हैं। ये एक ऐसा इंडेक्स है जिसके अंदर बताया जाता है कि कौन सी इंडस्ट्री कितने वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्शंस कर रही है, ठीक है। एक पीरियड के लिए उनके उनके बारे में कुछ डाटा प्रोवाइड किया जाता है। इसके रिगार्डिंग भी आपको कई बार पूछ लेते हैं कि बताओ ये वाला इंडेक्स कौन निकालता है, तो ये निकालता है सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन और ये मॉस्पी मिनिस्ट्री के अंडर आता है। मॉस्पी कौन सी मिनिस्ट्री है आपकी? Ministry of statistics and programme implementation. इसके पास बहुत ज़्यादा डाटा होता है, वो उस डाटा को, रॉ डाटा को कंपाइल करता है, एक तरह से एक तरह से Information बेस्ड डाटा बनाता है। Then is index of industrial production के अंदर जो ब्रॉड सेक्टर्स यहाँ पर इंक्लूड होते हैं, इसके रिगार्डिंग भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो कौन कौन से ब्रॉड सेक्टर्स यहाँ पर इंक्लूड होते हैं? एक माइनिंग है, मैन्युफैक्चरिंग है और इलेक्ट्रिसिटी है। फिर है कि आईआईपी का बेस ईयर कौन सा यूज होता है, कि अभी जो आपके इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन का इंडेक्स निकाला है वो किस बेस ईयर से कंपेयर किया गया है, कि उस बेस ईयर के हिसाब से जो इस साल का इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है वो इतना ज्यादा है। तो वो बेस ईयर कौन सा है? 2011 और 12 का। ये कुछ चीजें आपने याद रखनी है, इसके हर एक लाइन में आपको एक ना एक क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट, महाराष्ट्र में एक एक चीज़ है जैसे कि अलीबाग वाइट अनियन, इसको अभी रिसेंटली जीआई टैग मिला है। तो आपको पता होना चाहिए कि अलीबाग वाइट अनियन जो है वो कौन सी स्टेट से बिलोंग करता है। पहली बात तो वो महाराष्ट्र से बिलोंग करता है। दूसरी बात, ये एक ऐसा अनियन है जो महाराष्ट्र के एक कोस्टल टाउन में ओरिजिनेट हुआ था एक तरह से, ठीक है। यहाँ के जो फार्मर्स हैं वो इस अनियन को उगा, उगाते हैं, ठीक है। अब इस अनियन को क्यों उगाते हैं? क्योंकि इसमें कोई ना कोई ऐसी क्वालिटीज तो जरूर होंगी। तो उसकी क्या क्वालिटी है? लो सल्फर कंटेंट है, लो पंजेंसी है, मतलब इतनी ज़्यादा खराब स्मेल नहीं होती है, स्वीट टेस्ट है, नो टीयर फैक्टर, आपको पता ही होगा अनियन की वजह से आपके जो टीयर्स हैं लैक्रिमल ग्लैंड्स एक्टिवेट हो जाती हैं, तो नो टीयर फैक्टर है यहाँ पर। लो पायरुविक एसिड है, हाई प्रोटीन कंटेंट है, फैट है, फाइबर है। तो आप देख सकते हो कि आपकी हेल्थ के लिए ये वाला अनियन बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। देन इज़ इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, हेल्प्स विद इंसोमनिया, अगर किसी को नींद नहीं आ रही है तो उसको भी ठीक करेगा ये। हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम्स को भी ठीक करता है, बीपी को भी ठीक करता है। तो ये एक बहुत ही ज़्यादा यूजफुल अनियन है जो कि महाराष्ट्र के अलीबाग कोस्टल टाउन में उगाया जाता है और इसको जीआई टैग मिला है। अब हम बात करते हैं कि जीआई टैग का मतलब क्या होता है। देखो, एक कोई भी स्टेट है, उस स्टेट के अंदर कोई ऐसा टाउन है, फॉर एग्जाम्पल कोई एक पर्टिकुलर जगह ले लेते हैं हम, उस जगह की कौन सी चीज़ फेमस है जो सिर्फ वहीं पर की जाती है। फॉर एग्जाम्पल महाराष्ट्र के अलीबाग अनियन हो गया। देन इज़ गोवा के अंदर एक फेनी है, एक लीकर है फेनी, वो वहाँ की ही फेमस है, वहाँ पर ही ये बनती है, तो उसको भी जीआई टैग मिला है, तो वो भी डिस्कस करेंगे हम। तो जीआई टैग एक ऐसा सर्टिफिकेशन होता है या ऐसा टैग होता है जो किसको दिया जाता है कि एक कोई भी चीज़ को दिया जाता है जो कि एक पर्टिकुलर जगह की फेमस है।
ओके, अब ये जो जीआई टैग है उसके अंदर कौन-कौन सी चीज़ें कवर होती हैं, तो बहुत सारे गुड्स कवर होते हैं, जैसे एग्रीकल्चर गुड्स हो गया, जैसे अभी मैंने अनियन की बात करी, नेचुरल गुड्स हो गया, मैन्युफैक्चर्ड गुड्स हो गया, अलग अलग। जैसे आपको पता है कि वेस्ट बंगाल का रसगुल्ला बहुत फेमस है, तो ऐसे अलग अलग चीज़ें जो भी जिस जगह की जहाँ भी फेमस हैं तो उनको ये जीआई टैग्स दिए जाते हैं। अब इसके रिगार्डिंग आपसे कई बार क्वेश्चन पूछते हैं कि जो जीआई टैग है वो कौन से एक्ट के अंदर आता है, तो 1999 के अंदर एक एक्ट आया था जिसका नाम है geographical indications of goods registration and protection. अब इसके नाम से ही क्लियर हो रहा है, that means जो भी गुड्स हैं उनको जियोग्राफिकली इंडिकेट करना है कि ये गुड यहाँ पे बनता है, ठीक है, उसकी रजिस्ट्रेशन करनी है और उसकी प्रोटेक्शन करनी है। देखो उसकी प्रोटेक्शन क्यों करनी है, देख, एक तरह से जितनी भी बाहर की कंट्रीज हैं वो हमारी चीज़ों को, फॉर एग्जाम्पल हमारा जो हल्दी हो गया है ना, हर एक चीज़ों को वो क्या करते हैं उसको पेटेंट करवाने लग जाते हैं, लेकिन उनको क्या पता है कि ये जो स्पाइसेस हैं वो हमारे यहाँ से कितनी पुरानी हैं, बहुत टाइम से ये चली आ रही हैं, तो अगर वो उस चीज़ का पेटेंट करवा लेंगे that means उसको कोई और पर्सन नहीं बना सकता है। पर हमारे यहाँ तो हल्दी हर कोई फार्मर जो है उगाता है, है ना, तो उस चीज़ को प्रोटेक्ट करने के लिए जीआई के टैग्स दिए जा रहे हैं। Then इस जो जीआई टैग्स है वो किसके अंडर आता है या फिर किस चीज़ का पार्ट है, तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का जो ट्रिप्स मिशन है उसके अंडर आता है। अब जो डब्ल्यूटीओ का ट्रिप्स मिशन है, एक तरह से trade related aspects of intellectual property rights, इसका मतलब कि आपकी जितनी भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का मतलब ये होता है कि आपने अपने दिमाग से कोई भी इन्वेंशन करी, ठीक है, उस कोई भी प्रोसेस बनाई या फिर कोई भी ऐसा प्रोडक्ट बनाया, उस, उस प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करने के लिए आपको कुछ ना कुछ राइट्स दिए जाते हैं। अब आपकी जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है उसकी अगर यहाँ पे आप यूज़ कर रहे हो, उसकी बाहर वाली कंट्री में उस चीज़ को कोई एक्सप्लॉइट ना करे, तो उससे बचने के लिए जो डब्ल्यू टी ओ का ट्रिप्स है इसके अंदर अलग अलग रूल्स एंड रेगुलेशन है कि उस चीज़ को हम कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। बाकी अगर मैं जीआई टैग के बारे में बताऊं तो इसकी जो रजिस्ट्री है जहां से जीआई टैग्स मिलते हैं वो चेन्नई में लोकेटेड है, और अगर किसी ने जो भी जीआई टैग लिया है तो वो 10 साल तक वैलिड है, ठीक है। That means अभी जो अल-, अलीबाग अनियन है तो ये 10 साल तक वैलिड होगा, और 10 साल के बाद अगर दोबारा से इसका पेटेंट करवाना हो या फिर इस जीआई टैग को दोबारा से रिन्यू करवाना हो तो आप 10 साल के बाद दोबारा से इसको रिन्यू करवा सकते हैं। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं कि एक geospatial energy map of India launch किया गया है, तो वो किसने लॉन्च किया है। देखो जियो, जियो का मतलब हमारी ज्योग्राफी से रिलेटेड, स्पेशियल का मतलब हमारी स्पेस भी इन्वॉल्व है, एनर्जी मैप का मतलब ये होता है कि हमारी कंट्री के अंदर जितने भी एनर्जी के रिसोर्सेज हैं, फॉर एग्जांपल हमारी कंट्री के अंदर कौन-कौन सी जगह पे ज़्यादा कोल प्रेजेंट है, ठीक है, कौन सा ऐसा एरिया है जहाँ पर हम ज़्यादा थर्मल पावर एनर्जी प्रोड्यूस हो सकती है, तो यहाँ पर एक तरह से ज्योग्राफी भी इन्वॉल्व है, एक तरह से मैप बनेगा जो कि स्पेस को यूज़ करके बनेगा। तो कौन-कौन सी चीज़ें यहाँ पर इन्वॉल्व रहेंगी, नीति आयोग ने इसरो के साथ मिलकर इस मैप को लॉन्च किया है। अब ये मैप करेगा क्या? हमारी कंट्री के अंदर जितने भी एनर्जी के सोर्सेज हैं, फॉर एग्जांपल नेचुरल गैस कहाँ पर है, न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हम कहाँ लगा सकते हैं, कहाँ पर ज़्यादा पानी है और हम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स लगा सकते हैं। देन इज़ हमारे इंडिया के अंदर अलग अलग जगह पे जो कोल रिजर्व्स हैं वो स्पेस टेक्नोलॉजी की मदद से यहाँ पर हमारे इंडिया में आइडेंटिफाई होंगे और उसकी वजह से ये मैप बनेगा। तो ये किसने बनाया मिलकर? नीति आयोग ने इसरो के साथ मिलकर इसको बनाया है। ओके, इसके अंदर जितनी भी Information है वो सारी एक सिस्टम में स्टोर होती है जिसका नाम है geographic information system. Geographic information system का यही मतलब होता है कि हमारी जितनी भी ज्योग्राफी है उसके रिगार्डिंग जो भी हमने Information कलेक्ट करी है तो वो एक सिस्टम के अंदर डाल दी जाती है। जियोस्पेशियल मैपिंग का मतलब वही हुआ कि आपने स्पेस में कोई ना कोई सैटेलाइट को यूज कर कर हमारी जो ज्योग्राफी है उसको मैप किया है कि कहाँ पर कितने ज़्यादा रिसोर्सेज अवेलेबल हैं। ठीक है, आई होप आपको ये समझ में आया होगा। आपने बस इतना याद रखना है कि जो geospatial energy map of India है वो नीति आयोग ने इसरो के साथ मिलकर बनाया है। अब हम बात करते हैं कि कौन सी स्टेट को एक अवार्ड मिला है जिसका नाम है city with most sustainable system. अब ऐसी सिटी जिसके अंदर बहुत ज़्यादा सस्टेनेबल सिस्टम को यूज़ किया गया है। अब सस्टेनेबल सिस्टम का मतलब क्या होता है? देखो, अगर आपने अपनी स्टेट के अंदर या अपनी सिटी के अंदर कोई ऐसी चीज़ डेवलप की, फॉर एग्जांपल कोई इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया, फॉर एग्जांपल कोई मेट्रो बनाई, ठीक है, ऐसा कोई भी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया, लेकिन उस इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने के लिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं, फॉर एग्जाम्पल पेड़ काटने पड़ते हैं, इन्वायरमेंट को बहुत ज़्यादा हार्म होता है, है ना। तो यहाँ पर अगर किसी सिटी ने इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया और उसमें कोई भी इन्वायरमेंट को हार्म नहीं हुआ है, प्लस यहाँ पर इन्वायरमेंट की क्वालिटी एक तरह से इंक्रीज हो रही है। दूसरी बात, यहाँ पर इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी आ रही है, दैट मीन्स ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हुआ है इसकी वजह से उस स्टेट की जो जीडीपी है एक तरह से वो बढ़ रही है, ठीक है, तो इकोनॉमी में वो हेल्प कर रही है। देन इज वो सोसाइटी का भी ध्यान रख रही है कि हमारी सोसाइटी को कौन कौन सी फैसिलिटीज चाहिए। अगर इन तीनों को मिलाकर कोई ऐसा प्रोजेक्ट लॉन्च किया जाए जिसके अंदर इन्वायरमेंट का भी ध्यान रखा गया है, सोसाइटी का भी ध्यान रखा गया है और इकोनॉमी का भी ध्यान रखा गया है, तो ऐसे प्रोजेक्ट को हम सस्टेनेबल प्रोजेक्ट कहते हैं या सस्टेनेबल सिस्टम कहते हैं। तो रिसेंटली केरला को city with most sustainable system मिला है। दूसरी बात आपने यहाँ पर ये याद रखनी है कि ये कौन सी मिनिस्ट्री प्रोवाइड करती है, तो ministry of housing and urban affairs इस इस अवार्ड को देती है। तो उन्होंने केरला को क्यों दिया? क्योंकि अभी केरला में जैसे कोची मेट्रो बना, देन इज वाटर मेट्रो और ई मोबिलिटी। ई मोबिलिटी का मतलब ये है कि यहाँ पर उन्होंने एक तरह से एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए या फिर इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बेसिकली बनाए हैं, कोई भी ऐसी चीज़ बनाई है जो इलेक्ट्रिसिटी पे बेस्ड है। और आपको पता ही है जो भी चीज़, जैसे फॉर एग्जांपल एक व्हीकल है, अगर वो पेट्रोल पे चलता है तो वो ज़्यादा पोल्यूशन करता है एज कंपेयर टू अगर मैं इलेक्ट्रिक व्हीकल की बात करूं तो वो व्हीकल्स इलेक्ट्रिसिटी का यूज़ करते हैं और उसमें कोई भी ऐसी गैसेज एमिट नहीं होती हैं, तो ये एक तरह से सस्टेनेबल प्रोजेक्ट है। तो केरला ने क्योंकि बहुत सारे ऐसे अंडरटेक किए थे अभी प्रोजेक्ट्स, तो इस वजह से इनको अभी city with most sustainable सिस्टम का अवार्ड मिला है। याद रखना जो केरला है ऐसे तो वो स्टेट है, लेकिन अवार्ड का नाम ये है कि city with most sustainable system. Next हम बात करते हैं कि कौन सी मिनिस्ट्री ने एक स्कीम लॉन्च करी है जिसका नाम है कृषि उड़ान 2.0। देखो आपकी जो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन है ना, उन्होंने एक स्कीम लॉन्च करी थी जिसका नाम है उड़ान, ठीक है। वो उड़ान स्कीम 2016 में लॉन्च हुई थी और इस उड़ान स्कीम की जो फुल फॉर्म है वो ये है कि उड़े देश का आम नागरिक। दैट मीन्स हर एक जो नागरिक है यहाँ पर वो एक तरह से एयरवेज का यूज़ कर सके। दैट मीन्स जैसे हम ट्रैवल ट्रैवलिंग पर्पसेस के लिए अलग अलग वेज यूज़ करते हैं ना, रोडवेज हो गया, रेलवेज हो गया, है ना। और जो एयरवेज है वो हमारे जो आम नागरिक हैं वो बहुत कम यूज़ करते हैं, ठीक है, जो फाइनेंशियली थोड़े स्ट्रॉन्ग है वही यूज़ करते हैं। तो इस चीज़ के लिए हमारी मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने एक स्कीम लॉन्च करी थी जिसका नाम है उड़े देश का आम नागरिक। तो इसमें अलग अलग चीज़ें चलाई गई ताकि ये जो एक तरह से एयर टिकट्स हैं वो रीजनेबल प्राइसेस पे हर एक नागरिक को मिल सके। अब इसी के अंडर अलग अलग स्कीम्स लॉन्च हो गई हैं, जैसे कि कृषि उड़ान 2.0। अब ये कृषि से रिलेटेड है, दैट मीन्स फार्मर्स के लिए एक तरह से बेनिफिशियल है। अब यहाँ पर जो एयरवेज हैं वो हम उस चीज़ों के लिए यूज़ कर रहे हैं ताकि हम पेरिशेबल गुड्स को, जितने भी पेरिशेबल फूड या फूड प्रोडक्ट्स हैं उनको हम एक जगह से दूसरी जगह एयरवेज के थ्रू पहुंचा सकें। अब पेरिशेबल गुड्स का मतलब क्या होता है, पेरिशेबल फूड प्रोडक्ट्स का मतलब क्या होता है, ऐसी चीज़ें जो बहुत जल्दी एक तरह से ख़राब हो जाती हैं। जैसे अगर मैं टमाटर की बात करूं तो अगर बहुत देर तक वो टमाटर पड़ा रहे तो एक तरह से उसमें से पंजेंट स्मेल आने लग जाती है, क्योंकि उसके अंदर वो एक तरह से एसिडिक इन नेचर होता है। तो जो फूड प्रोडक्ट्स होते हैं वो एयर के साथ कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट में आने की वजह से रैंसिड हो जाते हैं, एक तरह से उनकी क्या हो जाती है, जो क्वालिटी होती है वो डिक्रीज हो जाती है। तो उस चीज़ से प्रिजर्व करने के लिए तो इन्होंने लॉन्च करी है कृषि उड़ान 2.0। कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है ये आपने याद रखना है, मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन। एक तरह से आपको ये नहीं लग रहा कि ये जो स्कीम है, जो हमारे फार्मर्स हैं उनकी जो इनकम है उसको डबल करने का भी काम कर रही है, क्योंकि फार्मर्स की जितनी भी क्रॉप होती थी, जैसे पेरिशेबल फूड प्रोडक्ट्स हो गया, क्योंकि वो एक जगह से दूसरी जगह टाइमली नहीं पहुंचा पाते थे तो उस वजह से उनको बहुत ज़्यादा लॉस होता था। अगर ये जो स्कीम है ये उनके उनके जो प्रोडक्ट्स है उसको पहुंचा पाएगी तो एक तरह से फार्मर्स को भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट करेगा। तो अब यहाँ पे इस स्कीम ने किया क्या है, देखो जो कृषि उड़ान है उसका जो फर्स्ट वर्जन है वो ट्वेंटी ट्वेंटी में आया था, अभी उसका रिसेंटली सेकंड वर्जन को लॉन्च किया गया है। अब इस स्कीम के अंडर होगा क्या, जो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन है वो बहुत सारे एयरपोर्ट्स को इस स्कीम के अंडर लेके आएगी। ऐसे बहुत सारे अंडर सर्व्ड अंडर सर्व्ड और अनसर्व्ड इनका मतलब क्या है, ऐसे एयरपोर्ट्स को इसके अंदर लेके आएगी। अंडर सर्व्ड का मतलब होता है कि वो ऐसा एयरपोर्ट है जिसमें बिल्कुल भी फ्लाइट आ जा नहीं रही है, ठीक है। ऐसे एयरपोर्ट्स भी आपने देखे होंगे जो ज़्यादातर बहुत ही ज़्यादा रूरल एरियाज में या ऐसी जगहों पर हैं। तो ऐसे ही आपका अंडर सर्व्ड और अनसर्व्ड होता है। अंडर सर्व्ड और अनसर्व्ड का मतलब ये है कि ऐसे एयरपोर्ट्स जिसमें या तो बिल्कुल भी फ्लाइट्स आ जा नहीं रही हैं या फिर एक फ़्लाइट आ जा रही है, तो उन सारे एयरपोर्ट्स को इस स्कीम के अंदर इंक्लूड किया गया कि एटलीस्ट ये जो एयरपोर्ट्स हैं वो कृषि उड़ान 2.0 के लिए यूज़ हो जाएं। यहाँ पे फार्मर्स को भी बेनिफिट होगा और वहाँ पे जो एयरपोर्ट्स हैं एक तरह से उनको भी बेनिफिट होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि ई गोपाला ऐप अभी रिसेंटली लॉन्च करी गई, तो वो किस इंस्टीट्यूशन ने या फिर किसने लॉन्च करी है? तो वो नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड ने ई गोपाला ऐप को लॉन्च किया है। पहली बात तो ई गोपाला का मतलब क्या है, that is a generation of wealth through productive livestock. अब फार्मर्स के लाइव स्टॉक को एक तरह से क्वालिटी उसकी इम्प्रूव करने के लिए, उससे ताकि वेल्थ बने, तो इस ऐप को लॉन्च किया गया है। ये ऐप ना कुछ ऐसी दिखती है, तो ये ऐप कुछ ऐसी दिखती है, इसके ऊपर अलग अलग फैसिलिटीज़ अवेलेबल है लाइव स्टॉक को मैनेजमेंट करने के लिए। फॉर एग्जांपल, अगर किसी फार्मर को कोई जर्म प्लाज्म की ज़रूरत है, जर्म प्लाज्म क्यों चाहिए होता है? फॉर एग्जांपल एक तरह से आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करने के लिए। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन का मतलब मैंने आपको पहले भी बताया था कि इसके अंदर जो मेल का सीमन होता है वो फीमेल के यूट्रस के अंदर डाला जाता है ताकि वहाँ पर जो एग है स्पर्म के साथ फर्टिलाइज कर सके, और इससे जो भी लाइव स्टॉक प्रोड्यूस होगा वो एक तरह से ऐसा लाइव स्टॉक होगा जो कि ज़्यादा मिल्क प्रोड्यूस कर पाएगा, ठीक है। एक ऐसे सिलेक्टेड सीमन्स होते हैं जिनकी बहुत ज़्यादा सुपीरियर क्वालिटी के सीमन्स होते हैं। तो इन सारी चीज़ों के रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज हैं तो वो सर्विसेज फार्मर्स तक पहुंचाने के लिए वो किस ऐप पर अवेलेबल हैं? ई गोपाला ऐप के ऊपर। फॉर एग्जांपल, आपके पास बहुत ही ज़्यादा सुपर क्वालिटी का कोई एक तरह से बुल है और उसका जो सीमन है बहुत ही ज़्यादा सुपीरियर क्वालिटी का है और आपको लगता है इसके अगर मेटिंग हो जाए फीमेल से तो उससे बहुत ज़्यादा मिल्क की प्रोडक्शन हो सकती है, तो ऐसी चीज़ों के रिगार्डिंग इस ऐप को बनाया गया है। इस ऐप के ऊपर और भी काफ़ी चीज़ें अवेलेबल हैं। फॉर एग्जांपल आयुर्वेदिक मेडिसिन यूज़ करनी वेटनरी मेडिसिन के लिए, एक तरह से काउज वगैरह के लिए अगर उनको कोई डिजीज़ हो जाए, ठीक है, उनकी अलग अलग वैक्सीनेशन की कब उनको वैक्सीनेशन होनी चाहिए तो ताकि आगे से आगे बीमारी जो है वो ना फैले। तो इस ई गोपाला ऐप के ऊपर बहुत सारी ऐसी सर्विसेज अवेलेबल हैं ताकि हमारे इंडिया की जो लाइव स्टॉक फार्मिंग है एक तरह से वो इम्प्रूव कर सके। तो वो किसने लॉन्च किया है? नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड ने लॉन्च किया है। एक बार नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के बारे में भी देख लेते हैं। तो ये एक एक्ट के थ्रू आई थी जो कि पार्लियामेंट ने इनएक्ट किया था, ठीक है। कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर आती है? Ministry of fishes fisheries animal husbandry and dairying के अंदर आती है। कहाँ पर इसका मेन ऑफिस है? आनंद गुजरात में। और एक तरह से ये जो एनडीडीबी है वो किसने फाउंड करी थी? डॉक्टर वर्गीस कुरियन ने। आपको पता होगा जो अमूल है, जो व्हाइट रेवोल्यूशन आया था वो इनकी वजह से ही आया था। तो इसके बेस पे उन्होंने नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड को लॉन्च किया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर।
तो ये कुछ चीज़ें आपने याद रखनी है। एक और चीज़ यहाँ पे याद रखनी है, जो डॉक्टर वर्गीस कुरियन है उनको फादर ऑफ वाइट रेवोल्यूशन भी कहा जाता है। नेक्स्ट न्यूज़ है हमारी कि directorate of handicraft and handloom Kashmir ने, ये एक कश्मीर का एक तरह से डायरेक्टरेट है जिन्होंने अभी पश्मीना वूल के लिए एमएसपी को अनाउंस किया है। पहली बात तो पश्मीना वूल है क्या? देखो, जो पश्मीना वूल है उसको हम कश्मीरी वूल भी कहते हैं और एक स्पेशल गोट से मिलता है। उस गोट का नाम क्या है? कैपरा हिरकस, ठीक है। ये जो कैपरा हिरकस है वो अलग अलग कलर्स में आती है, जैसे मैंने आपको यहाँ पर व्हाइट कलर दिखाया हुआ है, ऐसे ही रेड, ब्लैक, ब्राउन, ग्रे अलग अलग कलर्स में आती है। इस गोट की जो फर होती है उस फर को रियर किया जाता है और उससे ये पश्मीना जो शॉल्स वगैरह हैं वो इससे बनती हैं। तो बहुत ज़्यादा थिक होती है, रफ फर होती है। इसके अंदर जो दोनों सेक्सेस होती हैं, that means जो मेल और फीमेल दोनों होती हैं, उनके हॉर्न्स भी होते हैं यहाँ पर। देन इज़ अगर मैं इस वाइल्ड गोट की बात करूँ तो इसका जो आईयूसीएन स्टेटस है वो नियर थ्रेटेंड है। मैंने आपको आईयूसीएन स्टेटस बार बार बताती हूँ, international union for conservation of nature जो है वो नाइन कैटेगरीज में एनिमल्स को एक तरह से क्लासीफाई करती है, ठीक है, कि कौन सी एनिमल या प्लांट स्पीशीज जो है वो कौन सी कैटेगरी में है और उसको कंजर्व करने के लिए कितना ध्यान देने की ज़रूरत है। तो जो ये वाइल्ड गोट है वो नियर थ्रेटेंड की कैटेगरी में आती है। अब क्योंकि इसके लिए एमएसपी को अनाउंस किया गया है तो एक बार हम एमएसपी के बारे में बात कर लेते हैं। एमएसपी का मतलब होता है minimum support price. Minimum support price का मतलब है ऐसा प्राइस कि इससे नीचे आपकी जो क्रॉप है वो नहीं बिकेगी। अब इसके बारे में एक बार समझ लेते हैं कि क्या है ये। फॉर एग्जाम्पल एक फार्मर है, उस फार्मर ने कोई क्रॉप को ग्रो किया, ठीक है, उस क्रॉप को वो मार्केट में बेचने जाएगा ऑफ कोर्स। अगर वो मार्केट में बेचने गया और उस क्रॉप की उस टाइम पे डिमांड नहीं थी तो अब ये फार्मर इस क्रॉप का क्या करेगा, क्योंकि फार्मर को अगले सीजन की क्रॉप्स के बारे में भी ध्यान देना है। तो वो जो फार्मर है ये गवर्नमेंट को इस क्रॉप को दे सकता है। जो गवर्नमेंट होती है एक पर्टिकुलर प्राइस पे इन क्रॉप्स को खरीद लेती है। तो ऐसे प्राइस को हम क्या कहते हैं, minimum support price. That means ये गारंटीड प्राइस है जो भी फार्मर ने प्रोड्यूस किया है उसके लिए फ्रॉम दी गवर्नमेंट, गवर्नमेंट की तरफ से। तो अब ऐसे ही जो पश्मीना वूल है उसको लोग ज़्यादा से ज़्यादा रियर करें एक तरह से, वहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा वो जो वूल है उससे जो टेक्सटाइल वगैरह है वो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में यूज़ हो सके, तो उस चीज़ों को हेल्प करने के लिए या फिर फार्मर्स को इनकरेज करने के लिए कि वो पश्मीना ये जो वाइल्ड गोट है इसको ज़्यादा से ज़्यादा रियर कर सकें, तो इसीलिए यहाँ पर गवर्नमेंट ने एक तरह से श्योरिटी दे दी है कि आपके जो वूल है पश्मीना वूल है उसको हम खरीदेंगे, ठीक है। तो यहाँ से जो फार्मर्स है वो बहुत ज़्यादा इंकरेज होंगे और इन गोट्स को ज़्यादा से ज़्यादा रियरिंग करने की कोशिश करेंगे। अब यहाँ पर अगेन ये जो पश्मीना वूल है उसको भी जीआई टैग मिला है। तो जीआई टैग के बारे में मैंने आपको बताया कि ये एक्ट के अंदर आता है जो 1999 वाला एक्ट है। देन इज़ ये डब्ल्यूटीओ का ट्रिप्स का भी एक तरह से पार्ट है और इसकी जो रजिस्ट्री है वो चेन्नई में लोकेटेड है। देन इज़ इसमें जो भी जीआई टैग्स मिलते हैं उसको 10 साल बाद रीन्यू करने की ज़रूरत पड़ती है। ओके, आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो पीएलएफएस है, that is periodic labour force survey, इसको कौन लॉन्च करता है? पहली बात तो इसको लॉन्च करता है नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस, और ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर आता है? ये मॉस्पी के अंडर आता है, ठीक है, ministry of statistics and programme implementation. देखो ये सर्वे है क्या एक तरह से, देखो पीरियोडिक का मतलब है ये किसी ना किसी टाइम के बाद आ रहा है, फॉर एग्जांपल क्वार्टरली आ रहा है। देन इज ये लेबर फोर्स सर्वे है, दैट मीन्स हमारी कंट्री के अंदर जो भी लोग काम कर रहे हैं, ठीक है, उसमें कई लोग ऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं, कई अनऑर्गेनाइज सेक्टर में काम कर रहे हैं। अनऑर्गेनाइज और ऑर्गेनाइज सेक्टर का मतलब यही होता है, ऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर जो आपकी जॉब है उसकी सिक्योरिटी होती है, लेकिन अनऑर्गेनाइज सेक्टर के अंदर आपकी जॉब की सिक्योरिटी नहीं होती है, ठीक है। तो उसके अंदर जो लोग हैं वो काम कर रहे हैं, तो उसके रिगार्डिंग इस सर्वे के अंदर अलग अलग Information अवेलेबल है। देखो जो पीएलएफएस है वो सबसे पहले 2017 में सतारह से लॉन्च होना शुरू हुआ। ये सर्वे जो है 2017 से आया। ये सर्वे आना शुरू क्यों हुआ? क्योंकि अमिताभ जो कुंडू जी हैं उनके अंडर एक कमेटी बनी थी, उन्होंने बोला कि हमारी कंट्री के अंदर जितनी भी लेबर फोर्स है जो काम करती है, ठीक है, उनका एक ना एक सर्वे बनाना चाहिए ताकि हम अपनी जो स्कीम्स हैं उस हिसाब से ही एक तरह से जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है वो अलग अलग स्कीम्स को लॉन्च करती है। तो वो किस बेस पे लॉन्च करती है उसके लिए कुछ ना कुछ Information भी तो चाहिए ना, तो वो Information पीएलएफएस के दौरान ही आएगी। तो ये जो सर्वे है ये मैप करता है कि हमारी कंट्री की स्टेट ऑफ एम्प्लॉयमेंट क्या है, कि यहाँ पर कितने लोग काम करते हैं। डाटा कलेक्ट करता है अलग अलग चीज़ों के लिए कि कितनी अनएम्प्लॉयमेंट है, कितनी एम्प्लॉयमेंट है और कितने लोगों की कितनी वेजेस है, एक तरह से हर एक चीज़ के बारे में ये देखता है। बाकी ये जो सर्वे है ये एक और अनएम्प्लॉयमेंट सर्वे के ऊपर बेस्ड है जिसका नाम है सोशियो इकोनॉमिक सर्वे प्रोग्राम, ठीक है, ये हर पाँच साल बाद आता है, तो इस सर्वे के ऊपर ये पीएलएफएस जो है वो बेस्ड है। अब हम नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस की बात कर लेते हैं। ये मैंने आपको बता ही दिया कि ये मॉस्पी मिनिस्ट्री के अंडर आती है। देन इज इसको भी एक एक्ट के द्वारा बनाया गया था, ठीक है, स्टैटिस्टिकल सर्विसेज एक्ट 1980 के द्वारा बनाया गया था, तो उस एक्ट के द्वारा इस एजेंसी को क्रिएट किया गया। अब ये जो एनएसओ है वो किस चीज़ के लिए रिस्पॉन्सिबल है? जितने भी डाटा को कलेक्ट करना है, ठीक है, उसको कंपाइल करना है, ठीक है, फिर उसको आगे से आगे जैसे पब्लिकेशन करनी है उसकी अलग अलग मिनिस्ट्रीज़ को ये डाटा प्रोवाइड करना है, तो वो सारा डाटा कौन प्रोवाइड करता है? नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस प्रोवाइड करता है। अब नेक्स्ट बात करते हैं हम कि वर्ल्ड बैंक जो है वो एक रिपोर्ट निकालती थी जिसका नाम है ease of doing business report.
अभी ये जो रिपोर्ट है वो 2003 से लॉन्च होती आ रही थी, मतलब हर साल इस रिपोर्ट को निकाला जाता था, लेकिन अभी रिसेंटली 2021 में 21 में इस रिपोर्ट को निकालना बंद कर दिया है। उन्होंने बोला कि इस रिपोर्ट के अंदर बहुत ज़्यादा इरेगुलरिटीज़ आ रही हैं और ये रिपोर्ट जो है वो असली डाटा एक तरह से नहीं प्रोवाइड करता। पहले हम देख लेते हैं कि ease of doing business report है क्या। देखो, आपसे कई बार पेपर में ये क्वेश्चन पूछ लिया, बहुत बार पूछा गया है कि जो ease of doing business report है वो कौन सी ऑर्गेनाइजेशन निकालती है, तो वो वर्ल्ड बैंक निकालती है। तो आपने ये चीज़ याद रखनी है। अब इस रिपोर्ट के अंदर अगर किसी भी पर्सन ने कोई बिजनेस करना है, फॉर एग्जाम्पल कोई बाहर का एक पर्सन है, उसने हमारी कंट्री में आके बिजनेस करना है, तो उसको बिजनेस करने के लिए अलग अलग चीज़ें करनी पड़ेगी। फॉर एग्जाम्पल लैंड लेना पड़ेगा, है ना, वहाँ पे अपना ऑफिस बनाना पड़ेगा, अलग अलग मिनिस्ट्री से क्लियरेंस लेनी पड़ेगी, टैक्स वगैरह की फाइलेशन करनी पड़ेगी, तो बहुत सारी चीज़ें करनी पड़ेगी। अब उस बिजनेस को शुरू करने के लिए उसके पास कितनी ईजीनेस है, दैट मीन्स वो कितनी ईजीली किसी कंट्री के अंदर वो बिजनेस शुरू कर सकता है। तो ये रिपोर्ट ये बताती है। ये जो रिपोर्ट है हंड्रेड के मार्क पे बेसिकली ये कुछ स्कोर देती है। अब ये जो रिपोर्ट है वो अलग अलग स्कोर प्रोवाइड करती है अलग अलग कंट्री को, ठीक है। फॉर एग्जांपल 75 स्कोर का मतलब ये है कि आपका जो स्कोर है वो 100 से 25 दूर है। दैट मीन्स अभी भी आपको अपने बिजनेस शुरू करने के लिए बहुत ज़्यादा ईजीनेस लानी पड़ेगी। जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर अभी भी आपकी कंट्री में डेवलप होना बाकी है, देन इज टैक्स फाइलेशन इतनी ज़्यादा ईजी नहीं है आपकी कंट्री में, तो अभी भी आपका जो स्कोर है वो, इस स्कोर को हम कहते हैं डिस्टेंस टू फ्रंटियर स्कोर, ठीक है। अब इसके अंदर जो 10 पैरामीटर्स जिसके बेस पर इस रिपोर्ट को निकाला जाता था, वो 10 पैरामीटर्स ये हैं कि जैसे डीलिंग विद कंस्ट्रक्शन परमिट, जो भी आपने कंस्ट्रक्शन करनी है उसके रिगार्डिंग अगर आपने कोई भी चीज़ से डील करना है तो आप कितनी ईजिली उससे एक कंट्री में डील कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी अवेलेबल है या नहीं, या फिर प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन, तो ये 10 चीज़ें इसमें इन्वॉल्व है। बस आपने इतना याद रखना है कि जो वर्ल्ड बैंक है वो ease of doing business report को निकालता था, 2003 से ही निकाल रहा था और 2021 में इसने इस रिपोर्ट को निकालना बंद कर दिया है। बाकी जो लास्ट रिपोर्ट निकली थी वो 2019 की रिपोर्ट थी जिसमें इंडिया का रैंक सिक्सटी थर्ड था। उससे पहले 2018 में इंडिया का रैंक 77 था। दैट मीन्स हमने अपना रैंक अभी धीरे धीरे हम इम्प्रूव कर रहे थे। अब क्योंकि इस रिपोर्ट को वर्ल्ड बैंक निकालता है तो उसके बारे में हम देख लेते हैं। देखो, ये वर्ल्ड बैंक जो है वो 1944 में बना था। उस टाइम पे इसको हम कहते थे IBRD, International Bank for Reconstruction and Development, ठीक है। आईएमएफ और आईबीआरडी जो है वो एक साथ बने थे, <clears throat> वो एक साथ बने थे 1944 में। अब वर्ल्ड बैंक के अंदर अलग अलग ग्रुप्स आते हैं, अलग अलग पांच इंस्टीट्यूशंस आते हैं एक तरह से।
जिसमें से पांचों के पांच ये हैं, जैसे International Bank for Reconstruction and Development, एक ही आईबीआरडी हो गया जिसको हमने वर्ल्ड बैंक बोल दिया, then is International Development Association हो गया, इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन हो गया जो कि अलग अलग इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट्स के लिए फाइनेंस करता है, एक तरह से लोन वगैरह प्रोवाइड करता है। मल्टीलेटरल गारंटी एजेंसी हो गया, then is International Centre for Settlement of Investment Disputes, अगर इन्वेस्टमेंट डिस्प्यूट के रिगार्डिंग कोई सेटलमेंट करवानी हो तो वो ये ऑर्गेनाइजेशन करवाती है। तो आपने बस ये पांचों के पांच नाम याद रखने हैं और इनमें से जो ऊपर वाले चार हैं इंडिया इन सबका मेंबर है सिवाय लास्ट वाले के, कौन सा? International Centre for Settlement of Investment Dispute, India इसका मेंबर नहीं है, आपने ये याद रखना है और ये क्वेश्चन आपसे पूछा भी जा सकता है कि वर्ल्ड बैंक के कौन से पांच ग्रुप्स में से इंडिया किसका मेंबर नहीं है, बाकी चारों का है, इन्वेस्टमेंट डिस्प्यूट्स वाले का वो मेंबर नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि एक स्कीम या योजना लॉन्च करी गई है हमारी एक तरह से इकोनॉमी को डेवलप करने के लिए, तो वो जो स्कीम है that is rail Kaushal Vikas Yojana, तो वो कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च करी है? देखो आपको मैं ये बता देती हूँ, जो कौशल विकास योजना है, ठीक है, वो 2015 में लॉन्च करी गई थी। मैं रेल कौशल विकास योजना की बात नहीं कर रही हूँ, मैं कौशल विकास योजना की बात कर रही हूँ, ठीक है। ये 2015 में लॉन्च करी गई थी और इस योजना के अंदर क्योंकि हर एक जैसे लोगों को स्किल्स वगैरह प्रोवाइड करी जा रही थी, तो ऑफ कोर्स ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर होएगा? Ministry of Skill Development and Entrepreneurship. तो इस मिनिस्ट्री के अंडर कौशल विकास योजना को लॉन्च किया गया था। लेकिन अभी रिसेंटली ये ये जो स्कीम है इसी के अंडर एक स्कीम को लॉन्च किया गया है जिसका नाम है रेल कौशल विकास योजना। ये जो स्कीम है ये स्किल डेवलपमेंट वाली मिनिस्ट्री ने नहीं लॉन्च करी है, ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने लॉन्च करी है। अब रेलवेज में जॉब्स वगैरह प्रोवाइड करने के लिए लोगों को स्किल्स देनी हो तो वो इस योजना के अंडर दी जाएगी। अब इस योजना में स्किल्स तो दे रहे हैं, इसका मतलब ये तो नहीं कि हम जॉब की गारंटी दे रहे हैं, तो बिल्कुल इसका मतलब ये नहीं है कि हम कोई गारंटी दे रहे हैं कि आपको इस स्किल प्रोवाइड करने के बाद कोई ना कोई जॉब मिलेगी। वो आपके ऊपर है कि आपने कितनी जल्दी स्किल्स को सीखा है और कितनी जल्दी आप किसी काम को सीख कर जॉब के लिए एक तरह से जॉब ले सकते हो। Then is इसके अंदर जो लोग हैं जिनको स्किल्स प्रोवाइड करी जा रही हैं वो वो लोग हैं जो कि टेंथ पास हैं और 18 से लेके 35 साल के बीच में हैं। इसमें अलग अलग फील्ड्स को कवर किया जाएगा, जैसे इलेक्ट्रीशियन के रिगार्डिंग स्किल्स प्रोवाइड करी जाएगी, वेल्डिंग के बारे में बताया जाएगा, मशीनिस्ट के बारे में, देन इज फिटर कैसे फिटिंग वगैरह करनी है, तो इन चीज़ों के बारे में बताया जाएगा। तो ये किसने लॉन्च करी है? रेल कौशल विकास योजना जो है वो मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने लॉन्च करी है, एक तरह से स्किल को डेवलप करने के लिए। नेक्स्ट आपकी जो न्यूज़ है कि अरोमा मिशन ये कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है? देखो अरोमा का मतलब होता है एक तरह से फ्रेग्रेंस होती है ना, है ना, तो इसके रिगार्डिंग एक मिशन चलाया गया था जो कि Ministry of Science and Tech के अंडर जो सीएसआईआर है इसने इस मिशन को लॉन्च किया था।
अब ये जो मिशन है वो क्या कहता है? ये मिशन ये कहता है कि अगर कोई भी एरोमेटिक क्रॉप्स हैं, जैसे कि लेवेंडर्स, ये आप देख सकते हो, ये जो लेवेंडर्स हैं ये एक तरह से क्रॉप ही है, ठीक है। ये जो क्रॉप है वो अलग अलग पर्पसेस के लिए यूज़ हो जाती है, जैसे कि इसका जो फ्लावर है इससे एक तरह से इसका फ्लावर भी यूज़ होता है, देन इज़ इसमें से ऑयल भी निकलता है और इससे बहुत पॉपुलर सेंट्स वगैरह बनते हैं। देन इज़ ये मेडिसिन में भी यूज़ करी जाती है, ठीक है। ये कामिंग और रिलैक्स करने के लिए भी यूज़ होती है, मसल्स वगैरह को रिलैक्स करने के लिए। इसका एंटी बैक्टीरियल और एंटी फंगल इफेक्ट भी है। दैट मीन्स अगर कोई बैक्टीरियल डिजीज़ हो जाए तो ये जो क्रॉप है एक तरह से उसका जो ऑयल है तो वो उस चीज़ को रिलैक्स करने में हेल्प करता है। अब ये सारी होगी एरोमेटिक क्रॉप। अब इन एरोमेटिक क्रॉप्स को प्रमोट करने के लिए अरोमा मिशन चलाया गया था। अरोमा मिशन कब शुरू हुआ था? 2016 में, क्योंकि रिसेंटली ये न्यूज़ में था तो इसलिए मैं आपको ये पढ़ा रही हूँ। तो ये कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया? Ministry of science and tech ने लॉन्च किया। उसके अंडर भी जो सी एस आई आर है उसने इसको लॉन्च किया। क्यों लॉन्च किया? ताकि जितनी भी अरोमा से रिलेटेड क्रॉप्स है उसको हम प्रमोट कर सकें। अब ये प्रमोट करेंगे कैसे? ये क्या करेंगे, मार्केटिंग के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देंगे, ठीक है। अलग अलग कोऑपरेटिव्स बनाएंगे, ठीक है, जो कि मार्केटिंग के ऊपर ध्यान दे और उस क्रॉप को एक तरह से मार्केट में पहुंचाने का काम करें। देन इज इसके अंदर अलग अलग वेराइटीज़ जो हैं क्रॉप की वो एक तरह से बनेंगी, ठीक है। अब तभी ये जो स्कीम है वो सी एस आई आर ने लॉन्च करी है, क्योंकि सी एस आई आर क्या है आपका? सी एस आई आर है council of scientific and industrial research. अब ये जो काउंसिल है एक तरह से क्रॉप के ऊपर रिसर्च वगैरह करती है, उसकी अलग अलग जीन्स की जो क्वालिटीज़ हैं उसको इम्प्रूव करने का काम करती है, तो इसीलिए ये जो स्कीम है इन्होंने लॉन्च करी है, ठीक है। ये बाकी सी एस आई आर जो है वो ministry of science and tech के अंदर आता है और ये सोसाइटीज़ रजिस्ट्रेशन एक्ट के अंदर एक तरह से रजिस्टर्ड है। अब सी एस आई आर का अलग अलग ऑफकोर्स लैब्स वगैरह होती हैं, तो उसमें से भी जो लखनऊ वाली लैब है that is a central institute of medicinal and aromatic plants जो है वो इस चीज़ के ऊपर ध्यान देगी। इन्होंने ये स्कीम लॉन्च करी है ताकि जो फार्मर्स हैं वो एरोमेटिक क्रॉप्स को ज़्यादा से ज़्यादा सुपीरियर क्वालिटी की जो क्रॉप्स हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो कर सकें और अल्टीमेटली ये हमारी इकोनॉमी को हेल्प करें और ताकि ये बाहर भी एक्सपोर्ट वगैरह हो, है ना, ताकि हमारी इकोनॉमी को हेल्प कर सके। तो इस आप देख सकते हो कि C S I R aroma mission के अंदर अलग अलग चीज़ें दिखाई गई हैं कि जैसे वैल्यू एडिशन, किसी क्रॉप के अंदर कोई चीज़ वैल्यू ऐड करती है, फॉर एग्जाम्पल कोई स्किल डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ प्रोवाइड करनी है इसी मिशन के अंदर। देन इज़ कोई किसी ने अपनी अलग कोई ऐसी रिसर्च करी है तो उसके रिगार्डिंग अगर उसको पेटेंट वगैरह या फिर उसकी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को एक तरह से प्रिजर्व करना है, तो इन सारी चीज़ों के लिए जो सी एस आई आर की अरोमा मिशन है वो एक तरह से अवेयरनेस वगैरह क्रिएट करती है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने एसपिन को लॉन्च किया है। देखो एसपिन देखने से आपको लग रहा होगा कि ये कोई पिन है, लेकिन ये कोई पिन नहीं है। एसपिन की फुल फॉर्म है strengthening the potential of India. ये जो एसपिन है वो किसने लॉन्च किया है? केवीआईसी ने। केवीआईसी क्या है? Khadi and village industry commission. देखो अब जो भी आपके मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, पॉटर्स वगैरह हैं, उन सब की एक तरह से उन सब की जो बिजनेस है उसको भी डेवलप करने के लिए, उनको हेल्प करने के लिए अलग अलग स्कीम्स लॉन्च करी जाती हैं, ठीक है। अब वो जो पॉटर्स हैं उनको अपना बिजनेस चलाने के लिए कोई ना कोई लोन चाहिए होगा, तो जो एसपिन है वो इन पॉटर्स को एक तरह से लोन प्रोवाइड करेगा ताकि वो अपना जो बिजनेस है उसको लार्ज लेवल पर लेकर जाएं। तो एक तरह से उन्होंने यहाँ पर एसपिन में लोन प्रोवाइड किया। और दूसरी बात, एक तरह से ये नो सब्सिडी प्रोग्राम है। नो सब्सिडी प्रोग्राम का मतलब है कि जैसे अलग अलग चीज़ें होती हैं ना, तो हमारी जो सरकार है वो फार्मर्स वगैरह को सब्सिडी प्रोवाइड करती है। तो एक तरह से यहाँ पर तो ये जो स्कीम है इसकी वजह से जो पॉटर्स हैं वो सेल्फ रिलायंट हो रहे हैं, खुद ब खुद लोन लेकर अपने बिजनेस को बढ़ा रहे हैं। तो वो सरकार के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है कि वो हमें सब्सिडी प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो it will reduce their dependence on government subsidy and make potters self reliant, उन सबको सेल्फ रिलायंट बना रहे हैं। अब ये जो एसपिन है, ऐसे तो ये किसके ऊपर फोकस करेगी? पॉटर्स के ऊपर, लेकिन इसमें जो लोन है वो कौन प्रोवाइड करेगा? वो एक स्कीम के अंडर ही प्रोवाइड किया जाएगा जिसका नाम है प्रधानमंत्री शिशु मुद्रा योजना। अब एक बार हम ये भी देख लेते हैं कि प्रधानमंत्री शिशु मुद्रा योजना होता क्या है। ये 2015 में लॉन्च करी गई थी और इसके अंदर लोन प्रोवाइड किया जाता है, और वो लोन कैसा होगा? Collateral free loan, that means आपको कोई चीज गिरवी नहीं रखनी पड़ेगी। इसके अंदर तीन कैटेगरीज बनाई गई, एक है शिशु, then is Kishore and then is Tarun. अगर आपको कोई भी लोन पचास हजार तक का चाहिए तो वो शिशु कैटेगरी के अंदर कंसीडर होता है। Then is Kishore category में अगर आपको पचास हजार से लेके पाँच लाख तक का लोन चाहिए तो वो किशोर कैटेगरी में आएगा। तरुण कैटेगरी में पाँच लाख से लेके दस लाख तक का लोन आप ले सकते हो। तो कई बार आपसे पूछ लिया जाता है कि बताओ शिशु कैटेगरी में उसकी जो लिमिट होती है वो कितनी होती है, ठीक है, और या फिर ये किस योजना के अंडर आता है, तो इसके बारे में पूछ लिया जाता है। तो I hope आपको यहाँ पर समझ में आया होगा। मैंने आपको ये बताया कि जो केवाईसी है उसने एसपिन को लॉन्च किया है ताकि जो पॉटर्स हैं वो सेल्फ रिलायंट हो सके और इस एसपिन के द्वारा वो लोन ले सके। और ये एसपिन भी किसके अंडर आता है? प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के। तो ये किसके अंडर आता है? प्रधानमंत्री के जो शिशु वाली कैटेगरी है उसके अंडर आता है। एक बार K Y C, K Y E C, I C के बारे में भी देख लेते हैं कि ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है जो कि किसी एक्ट के द्वारा बनी है। क्या है एक्ट का नाम? Khadi and village industries commission act 1956 में आया था। और ये जो KVIC है वो ministry of micro small and medium enterprises के अंडर आती है। तो जितने भी आपके छोटे छोटे बिजनेसेस हैं, माइक्रो स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइज की मैंने आपको लिमिट भी बताई थी लास्ट वाले इकोनॉमी लेक्चर में, तो एक बार आप उसको देख सकते हो। Then is ये इसके अंडर आती है और जितने भी स्मॉल इंटरप्राइजेस हैं उसको एक तरह से बढ़ावा देने के लिए, उनको इनकरेज करने के लिए KVIC उसके रिगार्डिंग काम करती है। अब हम बात करते हैं कि जो जूडीमा है, जूडीमा को अभी जीआई टैग मिला है। पहली बात तो जूडीमा है क्या और वो कौन सी स्टेट का है। देखो, जो आपकी जूडीमा है ना, वो एक राइस वाइन है। राइस वाइन का मतलब क्या होता है कि राइस को एक तरह से फर्मेंटेशन करने के बाद वाइन बनती है। जितने भी आपके कार्बोहाइड्रेट्स के सोर्स होते हैं ना, कार्बोहाइड्रेट से हमेशा अल्कोहल बनता है। ये केमिस्ट्री की बातें हैं, ये मैंने आपको वैसे केमिस्ट्री के लेक्चर्स में भी बताया था कि जब भी कार्बोहाइड्रेट्स की ऑक्सीडेशन होती है, ठीक है, वो ऑक्सीडेशन ज़रूरी नहीं कि in the presence of oxygen ही हो, in the absence of oxygen भी हो सकती है, जिसमें जो ऑर्गेनिज्म है वो इसको फर्मेंटेशन करता है। तो अगर ये without the presence of oxygen होगी तो उस प्रोसेस को हम फर्मेंटेशन कहते हैं। तो जब भी जो कार्बोहाइड्रेट सोर्स है वो बिना ऑक्सीजन की प्रेजेंस के अल्कोहल में कन्वर्ट होता है तो इसको हम कहते हैं फर्मेंटेशन। तो आपकी जितनी भी ब्रूरी इंडस्ट्री है उसके अंदर यही प्रोसेस को यूज किया जाता है। अब जो असम है उसके अंदर जूडीमा बनाई जाती है। जूडीमा एक राइस वाइन है जो कि राइस की मदद से बनती है। जब राइस को फर्मेंटेशन करने के लिए रख दिया जाता है तो यहाँ से एक वाइन बनती है जिसका नाम है जूडीमा। इसको जीआई टैग मिला है, that means इस ज्योग्राफिक एरिया की ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, इसके अलावा ये कहीं और नहीं मिलती है। जीआई टैग का मैं आपको पहले ही समझा चुकी हूँ कि वो किस एक्ट के अंदर आता है, हर दस बाद दस साल बाद उसकी रजिस्ट्रेशन होती है और वो डब्ल्यू टी ओ के ट्रिप्स ट्रिप्स के अंडर आता है। Then is आपने इसमें कुछ और चीज़ें याद रखनी है, जैसे जो यहाँ पर राइस वाइन बन रही है जूडीमा, वो नॉर्मल राइस नहीं है, ये एक तरह से स्टिकी राइस है। स्टिकी राइस का मतलब ये होता है कि जैसे जो नॉर्मल राइस होते हैं ना, उसको च्यू करने के लिए इतनी ज़्यादा you can say mechanical power use नहीं करनी पड़ती है, लेकिन जो स्टिकी राइस होता है उसमें जो च्यूइंग होती है वो बहुत ज़्यादा होती है। एक चीज़ आपने यहाँ पर ये याद रखनी है कि ये जो जूडीमा राइस वाइन है ये किसके द्वारा बनाई जाती है, एक दिमासा ट्राइब है असम की, तो इनकी ये फेमस है। मतलब ये ये वाली जो ट्राइब है और भी बहुत सारी जो ट्राइब्स हैं वहाँ की, वो इसको बनाने में इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन आपने दिमासा ट्राइब के बारे में याद रखना है। ओके, आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। देन इज ऐसे ही गोवा की जो फेनी है उसको भी ज्योग्राफिकल इंडिकेशन का टैग मिला है। ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मैंने आपको पहले ही समझा दिया है। देन इज जो फेनी है अब उसके बारे में देख लेते हैं। देखो जो फेनी है वो भी एक ब्रू है, that means it is a alcohol, ठीक है, इट इज एन अल्कोहल. तो ये अल्कोहल दो चीज़ों की वजह से बनती है, एक है कोकोनट वाले, कोकोनट रॉ मटेरियल यूज हो रहा है और दूसरा है कैश्यू फ्रूट्स। जो कोकोनट है, कोकोनट वाले केस में यहाँ पर कोकोनट पाम का यूज होता है और जब उस कोकोनट पाम की फर्मेंटेशन होती है तो उस टाइम पे जो चीज़ प्रोड्यूस होती है वो ऐसी फेनी है जो कि कोकोनट की वजह से बनी है। ऐसे ही कैश्यू फ्रूट्स की वजह से भी एक फेनी बनती है जिसको हम उसके नाम से ही बोल देते हैं, ठीक है। ये कैश्यू जो ट्री के राइपन्ड कैश्यू एप्पल्स होते हैं उसकी वजह से बनती है, उनकी फर्मेंटेशन की वजह से बनती है।
अब ये जो फेनी है ये गोवा की फेमस है और इसको अभी रिसेंटली क्या मिला है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिला है। इसमें से भी फेनी में से भी सिर्फ जो कैश्यू वाली फेनी है उसी को ही ज्योग्राफिकल इंडिकेशन मिला है, कोकोनट वाली को नहीं मिला है। आपने ये चीज़ याद रखनी है। तो बाकी यहाँ पर जो फेनी है वो गोवा के अंदर सबसे पहली बात 1600 में प्रोड्यूस करी गई थी, ठीक है। तो कब प्रोड्यूस करी गई थी? जब जो पोर्चुगीज़ हैं वो एक कैश्यू प्लांट को लेकर आए थे, कहाँ से? ब्राज़ील से। तो आपको पता ही होगा कि हमारा जो गोवा वाला रीजन है वो पोर्चुगीज़ के कंट्रोल के अंडर था और वो 1961 में यहाँ से गए थे। तो उस टाइम पे 1600 के टाइम पे इस फेनी को बनाया गया था। क्यों बनाया गया था? कि ब्राज़ील से अलग टाइप के जो कैश्यू एप्पल्स हैं उनको लाया गया था और उनकी फर्मेंटेशन की वजह से एक अल्कोहल बनाई गई थी जिसका नाम है फेनी। आपने याद रखना है फेनी कहाँ की फेमस है, गोवा की फेमस है। उसके कैश्यू फेनी को अभी रिसेंटली जीआई का टैग मिला है। देन इज हमारे इंडिया का जो largest floating solar PV project है वो कहाँ पर इस्टेब्लिश किया गया है। पहली बात तो यहाँ पर लार्जेस्ट है, ठीक है। दूसरी बात फ्लोटिंग है। फ्लोटिंग का मतलब होता है कि जो पानी है, पानी के ऊपर ऐसा कुछ सरफेस बना दिया जाता है जिसके ऊपर सोलर पैनल्स लगा दिए जाते हैं। अब यहाँ पर ये कौन सा प्रोजेक्ट है? Solar PV project. Solar PV project का मतलब होता है सोलर फोटोवोल्टाइक प्रोजेक्ट। जो फोटोवोल्टाइक होता है उसका मतलब यही होता है कि हम इलेक्ट्रोड्स को यूज करके यहाँ पर जो सोलर एनर्जी है वो क्या करती है, वो एनर्जी इलेक्ट्रोड्स के ऊपर पड़ती है और उस इलेक्ट्रोड्स में से कुछ ना कुछ इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं। अब जब ये इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं तो ये एक तरह से इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं। तो दैट मीन्स जो हीट एनर्जी है यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट हो गई है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा सोलर पैनल्स लगाए गए और ये हमारे इंडिया का largest floating solar PV project है। कितने गीगावाट्स का है ये? एक तरह से पच्चीस मेगावाट्स का है। तो एक तरह से गीगावाट नहीं है, आपने यहाँ पे याद रखना है कि ये 25 मेगावाट का प्रोजेक्ट है। दैट मीन्स इस सोलर पावर पैनल्स की वजह से जो भी पावर बनेगी वो कितनी बनेगी, 25 मेगावाट्स। वाट्स आपको पता ही है कि पावर की यूनिट होती है। देन इज ये कहाँ पर बनाया गया है? एक तरह से आंध्र प्रदेश में सिम्हाद्री है, तो यहाँ पर ये फ्लोटिंग सोलर पीवी प्रोजेक्ट को बनाया गया है। जो फ्लोटिंग पावर प्रोजेक्ट्स होते हैं ना, सोलर पावर प्रोजेक्ट्स होते हैं, उनकी एक और बेनिफिट होता है एक तरह से। जैसे भी आपने इस सोलर पैनल्स को एक पानी की बॉडी के ऊपर लगा दिया तो ये जो पानी है वो कम इवेपोरेट होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो पानी का सरफेस है जो इवेपोरेशन के लिए अवेलेबल है वो बहुत ज़्यादा कम हो गया है। तो बाकी यहाँ पे और जो चीज़ें आपने याद रखनी है वो ये है कि ये जो एक तरह से पावर प्रोजेक्ट है वो रीन्यूएबल एनर्जी को यूज़ कर रहा है। रीन्यूएबल एनर्जी और नॉन रीन्यूएबल एनर्जी मैंने आपको पहले भी बताया था। रीन्यूएबल का मतलब है कि हम कोई ऐसा सोर्स यूज़ कर रहे हैं जो कि कभी खत्म होने वाला नहीं है। दैट मीन्स जैसे सोलर एनर्जी को हम यूज़ कर रहे हैं। दूसरी तरफ अगर मैं नॉन रीन्यूएबल की बात करूं तो वहाँ पर वो सोर्सेज यूज़ हो रहे हैं जैसे कि कोल हो गया, फॉसिल्स हो गया। तो कोल और जो फॉसिल्स है वो हमारी वर्ल्ड के अंदर लिमिटेड है। तो जैसे जैसे हम उस कोल को यूज़ करते जा रहे हैं वैसे वैसे वो क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है, ठीक है। तो एक टाइम ऐसे आएगा कि कोल पूरा खत्म हो जाएगा और हम इससे एनर्जी को प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं।
ठीक है, तो आपने याद रखना है कि ये एक रिन्यूएबल प्रोजेक्ट है, फ्लोटिंग सोलर पीवी प्रोजेक्ट है, लार्जेस्ट है। कितना लार्जेस्ट है? 25 मेगावाट का है। कहाँ पर है? सिम्हाद्री आंध्र प्रदेश में है। अब ये जो प्रोजेक्ट है वो इंडिया का एक एम्बिशन था। क्या एम्बिशन था? कि हम रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी को इन्हांस करेंगे। हमने बोला था कि हम 2022 तक रिन्यूएबल एनर्जी के जो सोर्स हैं वहां से 175 गीगावाट की एनर्जी प्रोड्यूस करेंगे। फिर हमने बोला कि 2030 तक हम 450 गीगावाट की रिन्यूएबल एनर्जी प्रोड्यूस करेंगे। फिर हमने इसको इंक्रीज कर दिया था और हमने इसको बना दिया 500 गीगावाट। रिसेंटली हमने ये बोला है कि हम रिन्यूएबल एनर्जी से 500 गीगावाट के प्रोजेक्ट्स को बनाएंगे और 2030 तक हम इसको अचीव कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ऐसे ही आपको अलग-अलग सोर्सेज बताए हैं कि नवंबर 2021 तक हमारे इंडिया की जो रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी है कि हमने कितनी अचीव कर ली है वो है 150 गीगावाट। लेकिन हमने 175 गीगावाट बोली थी तो एटलीस्ट हमने 150 कर ली है, तो वो भी बहुत ज़्यादा सफिशिएंट है। Then is उस रिन्यूएबल एनर्जी में से जो सोलर की वजह से प्रोड्यूस हो रही है, मतलब कि धूप की वजह से जो इलेक्ट्रिसिटी बन रही है वो कितनी है? 48 गीगावाट। ऐसे ही विंड की वजह से जैसे जैसे आपकी जो विंड्स हैं वो बहुत तेज़ तेज़ आती हैं, उसकी वजह से विंड टर्बाइंस घूमती हैं और टर्बाइंस घूमने की वजह से जो आपकी मैकेनिकल एनर्जी होती है वो इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट हो जाती है। ठीक है, तो ऐसे ही स्मॉल हाइड्रो पावर, जैसे जैसे आपके डैम्स में जो पानी होता है वो ऊपर से बहुत ज़्यादा हाइट से गिरता है तो उसकी वजह से भी टर्बाइंस घूमती है और वो टर्बाइंस अल्टीमेटली इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट हो जाती है। ऐसे ही बायो पावर हो गया, that means हमने यहाँ पर किसी ना किसी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को यूज़ किया है। Then is large hydro हो गया, उसकी वजह से इतनी है। Then is nuclear power भी रिन्यूएबल एनर्जी है, उससे हमने 6 गीगावाट, हम न्यूक्लियर पावर प्लांट्स लगाते हैं ताकि वहां से हम इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करें। तो ये सारे जो पार्ट्स हैं आपके वो रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्सेज के पार्ट हैं। तो नेक्स्ट न्यूज़ पे चलते हैं। नेक्स्ट है कि which ministry has recently launched e Shram portal. अब एक ई श्रम पोर्टल को लॉन्च किया गया है, तो वो कौन सी मिनिस्ट्री ने किया है? तो ministry of labour and employment ने इस पोर्टल को लॉन्च किया है। इस पोर्टल के अंदर जो वर्कर्स हैं उनको एक पिन दिया जाएगा। कितने डिजिट पिन होगा? 12 डिजिट यूनिक नंबर होगा। देखो मैंने आपको ऐसे अलग-अलग पिन्स बताए थे, जैसे एक यूनिक लैंड वाला पिन था वो भी 12 डिजिट का था। Then is आधार जो है वो आपका 14 डिजिट का होता है। ऐसे ही जो आपके ई श्रम पोर्टल में जो पिन दिया जाता है वर्कर्स को वो 12 डिजिट का एक पिन होगा। अब इस ई श्रम पोर्टल के अंदर बहुत ज़्यादा डाटा अवेलेबल होगा वर्कर्स के लिए, जो भी वर्कर्स हैं, ठीक है, इसके अंदर अगर वो रजिस्टर करेंगे तो उनके रिगार्डिंग जितना भी डाटा है वो इसके ऊपर अवेलेबल होगा। उनको एक यूनिक 12 डिजिट का नंबर दिया जाएगा। अब अगर वो वर्कर्स कहीं पे भी उनको कोई, कोई ना कोई वेलफेयर स्कीम्स चाहिए तो वो इस नंबर के थ्रू ले सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल इस ई श्रम पोर्टल के अंदर जितने भी वर्कर्स रजिस्टर हैं, अगर उनका कोई एक्सीडेंट हो जाए तो वो एलिजिबल हैं कि उनको जो इंश्योरेंस है, आपकी जो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना है ना, उसके अंदर अलग अलग इंश्योरेंस की वो प्रोवाइड करी जाती है, तो वो जो वर्कर्स हैं वो उस इंश्योरेंस को अवेल कर सकते हैं। जैसे कि अगर उनकी परमानेंट डिसेबिलिटी हो जाए एक्सीडेंट में, मतलब बहुत पूरे ही जो ऑर्गन है वो पूरा ही लॉस हो गया, जैसे दोनों आईज चले गई हैं, तो उस टाइम पे आपको जो इंश्योरेंस है डेथ कवर जो है आपको दो लाख का मिलेगा। अगर पार्शियल डिसेबिलिटी हो जाए तो आपको यहाँ पर एक लाख रुपया दिया जाएगा। तो एक तरह से वेलफेयर स्कीम्स के बेनिफिट उठाने के लिए ई श्रम पोर्टल के अंदर जो वर्कर्स हैं वो एक तरह से रजिस्टर किए जा रहे हैं और उनको एक यूनिक पिन दिया जा रहा है। यहाँ पे एक और चीज़ आपने याद रखनी है कि जितने भी अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स हैं, दैट मीन्स उनकी जो जॉब वगैरह है वो एक तरह से सिक्योर नहीं है, तो यहाँ पर कौन से वर्कर्स इंक्लूड किए जा रहे हैं, अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर, ऑर्गेनाइज्ड वर्कर यहाँ पर नहीं इंक्लूड किए जा रहे। तो आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। एक बार इसमें जो प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के बारे में बताया है तो उसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं कि ये ऐसी योजना है जिसके अंदर कौन से लोग यहाँ पर इनरोल कर सकते हैं, अठारह से लेके सत्तर साल के लोग। अब ये जो लोग हैं जो भी अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर से बिलोंग करते हैं, ये मंथली इस योजना में बारह रुपये, नॉट मंथली, एनुअली इस योजना में बारह रुपये डालेंगे, ठीक है, उनके बैंक्स के अंदर डालेंगे या फिर उनके बैंक से बारह रुपये हर साल कट जाएंगे। और जब भी उनका कोई एक्सीडेंट वगैरह होगा, उसके अंदर कोई परमानेंट लॉस होता है या पार्शियल लॉस होता है, तो उस टाइम पे उनको रिस्क कवरेज दिया जाएगा। अगर परमानेंट लॉस होगा तो दो लाख रुपए दिए जाएंगे, ऐसे ही अगर पार्शियल होगा तो उनको एक लाख रुपया दिया जाएगा। तो आई होप आपको यहाँ तक ये स्कीम समझ में आई होगी एंड आई होप आपको यहाँ तक जितने भी Current Affairs हैं इकोनॉमिक्स के वो समझ में आए होंगे। मैंने कोशिश की है कि जुलाई से लेकर नवंबर तक के जितने भी इकोनॉमिक्स के करंट अफेयर हैं आपके दो लेक्चर्स में कवर किए जाएं। So thank you so much, keep revising and have a good day.